तारिक साहब साहब सवाल, बिल्कुल मैं सवाल कर रहा हूँ।
सर आप मेरे से सवाल करेंगे, otherwise don't talk to me. बिल्कुल करिए
सवाल सवाल
देखिए,
सवाल।
सवाल करिए ना आप।
आपने हिंदुस्तान के मुसलमानों के खिलाफ बोलते रहे, मोदी जी की तारीफ करते रहे, लेकिन
नहीं नहीं, सवाल करिए, स्टेटमेंट ना था, नो I don't want.
उन्होंने तो मोदी जी की तारीफ एक बार ही नहीं करी अभी तक।
मुझे बड़ा अफसोस, जी जी सुनिए, मोदी जी की तारीफ आप करते रहे कि आपको सिटीजनशिप मिल जाए इंडिया का, ठीक है ना।
अब क्यों नहीं करूंगा मैं? नहीं चाहिए ही नहीं।
आप पाकिस्तान से आए, आपको मोदी जी ने दिया बाबा जी का ठुल्लू, समझ गए, आपको Modi ji ने दिया
किसने बोला आपको भैया? किसने बोला? ये क्यों झूठ बोल रहे हैं आप? ये देखो, why is it all?
जी जी,
बाबा जी का ठुल्लू,
ना ना ना, जाइए
मर्यादा में बात करिए ना आप।
आप पाकिस्तान से आए हुए मुसलमान हैं, आपको सिटीजनशिप नहीं मिल रहा है,
सर। देखिए आप मेरी, अच्छा मेरी बात सुनिए,
ठीक है, हुआ हुआ आपका सवाल।
ठीक है।
हो गया ना, ले लें माइक
दूसरा सवाल, आप कहते
माई
लें इनसे जरा
हैं
माई माई माइक लीजिए आप,
प्लीज।
मुसलमानों को नाम रखना चाहिए विजय, आपने अपना नाम
हुआ सवाल।
मैं बताता हूं।
तारिक फतेह क्यों रखा है?
अरे भैया
ठीक है, सवाल
आपको रख लेना चाहिए
ना, मैं
पूछा ना, ये सवाल
था ना।
सवाल नहीं पूछा
सुनिए, आपको नाम अपना
पूछा ना, तारिक फतेह क्यों रखा है?
sir.
ठीक है ठीक है,
I this is too much, I will not talk to you.
तरुण रखना चाहिए।
आप छोड़ें, ये क्या बात है,
No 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 no, एक सेकंड सर, मर्यादा रखिए ना आप।
I am the senior researcher in the cancer and I must tell you, you are cancer for a society.
गुंडागर्दी है। आज
अच्छा
You are
हाँ हाँ
ठीक है ठीक है,
cancer for a society. Thank you very much.
ए, एक
Thank you.
जाओ भाई यहां से निकलो, भागो यहां से।
ओके ठीक है, you can go, you can go, you can go. ठीक है ठीक है, हुआ।
देखें वो, देखिए मैं इसके जवाब दे दूं।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड
ना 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 ना
एक सेकंड, नहीं नहीं, शोएब जमाई, शोएब जमाई, ये बात, ये बात, आप बात, बदतमीजी, अब आप, अब आप बदतमीजी कर रहे हैं, अब आप बदतमीजी कर रहे हैं, आपने बहुत गलत करा।
ना ना ना, अब नहीं, अब जाएंगे, अब ये जाएंगे, अब आप जाएंगे यहां,
नहीं, मैंने
नहीं
अब ये जाएंगे
नहीं,
नहीं, अभी ये ना, ना,
या मैं जाऊंगा।
नहीं, तो बहुत सही कहा।
अब नहीं नहीं, एक सेकंड, नहीं नहीं,
अरे हमने बदतमीजी नहीं
ना, he has to go, he has to go, no, I
एक नहीं नहीं नहीं, अब you go please,
नहीं भाई साहब,
he has to go. निकलो,
ठीक है, ए, एक सेकंड, बैठिए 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 बैठिए, हाँ बैठिए ना, एक सेकंड एक सेकंड, बैठिए बैठिए बैठिए।
इनको बाहर निकालें। अरे जाओ भैया, जिसको जाना है चले जाए। नहीं, I have to answer this. नहीं नहीं नहीं, he will not get the mic, he will not get the mic again this man.
नहीं नहीं, आपसे सवाल पूछा गया। Okay, अरे शुभो एक सेकंड रुकिए, सुबह सुबह सुबह, ए बिल्कुल सवाल लूंगा, सवाल लूंगा, सवाल लूंगा, सवाल लूंगा, सवाल लूंगा।
एक सेकेंड, let मी आंसर। देखें, जा, वन सेकेंड, वन सेकेंड भैया, एक सेकेंड।
ओके, अब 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 आपसे पूछा गया
जिस घोड़े पे आए थे, जिस तैमूर के टट्टू घोड़े पे आए थे, उसी पे वापस जाएंगे। जो यहां आके आपने जिन लोगों को 700 साल में जिन बच्चियों को रेप किया है, जिन प्लंडर किया है, जिस लोधी की तारीफ की है, जिस औरंगजेब के नाम पे बच्चे रखे हैं आपने, आपको शर्म नहीं आती है? आप माफी नहीं मांग सके आज तक।
तारिक फतेह, आपसे ये पूछा गया कि आपने अपना नाम तारिक फतेह क्यों रखा?
हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ, मैं वो एक,
सवाल पूछा गया, जवाब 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 क्यों रखा? एक सेकंड एक सेकंड और एक सेकंड ऑडियंस, नहीं, मुझे लगता है कि आप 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 लोग आप लोग पढ़े लिखे हैं, आप लोग समझिए, एक संवाद जब होता है तो आप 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 बात सुनिए ना।
अच्छा खुद जा भाई, मदरसे में नहीं पढ़ लिख कर।
आप लोग तो खुद, आप लोग खुद चाहते हैं कि आप इधर आ जाए, कुछ काम करिए तो इधर आइए भैया।
आपका क्या सवाल था कि मेरा नाम तारिक क्यों है?
नहीं नहीं, वो उन्होंने पूछा, सवाल पूछा तारिक फतेह क्यों है? नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड, सवाल ये था, वो जो मौलाना साहब बैठे हुए थे उन्होंने एक सवाल पूछा जो मुझे लगता है वाजिब है, आपने अपना नाम तारिक फतेह क्यों रखा?
तो क्या चले गए? हाँ हाँ हाँ, एक एक दो चीजें हैं। अरे भाई खामोश रहो यार, ये मस्जिद नहीं है, ये मस्जिद नहीं है भैया।
ए, एक सेकंड जी, आप हाजी खान प्लीज,
यहाँ इसमें नौ पांच चीखें मेंबर पे खड़े होके, आदत पड़ी हुई गलत आप लोगों को। अरे भैया चुप करो, ये सूट पहन से कुछ नहीं होता। देखिए आप कब, आपको आने कौन देता है मस्जिद में?
एक सेकेंड,
आप कब गई मस्जिद में? आप तो मस्जिद में आपको आने ही नहीं देता कोई।
नहीं नहीं, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, सवाल आप अपनी बात, एक, एक सेकेंड, एक सेकेंड,
आप बोल रहे हैं कि वो शैतानी, वो क्या बोल रहे थे? ये शैतानी वो पढ़ रहा है, आपको पता है
तू ना,
सवाल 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 सवाल।
क्या पढ़ रहा है?
हाँ हाँ
सवाल ही यही है मेरा, आपको क्या पता है?
ठीक है, सवाल यही है, सवाल यही है।
क्या, हाँ,
आपको पता है आपको क्या पढ़ रहे थे वो तस्बीह पे?
अरे एक सेकेंड, ऑडियंस, ऑडियंस क्या तरीका, बैठिए आप लोग,
वो आपको कैसे पता? वो तस्बीह पढ़ रहे थे वहां बैठ के, वो गलत था, लेकिन वो क्या पढ़ रहे हैं? आप बोल रहे हैं मंत्र फेंक रहे हैं उनके ऊपर, ये क्या बदतमीजी है?
इसलिए मैं बता रहा हूं आपको क्यों सवाल हो गया ना आपको।
ठीक है, सवाल, सवाल हुआ ना, अब बस बात खत्म।
आप इनकी बीवी का जानती हैं वो मंत्र क्या करते हैं कि आपको नहीं पता ना? अच्छा आपको नहीं पता ना, तो मैं बता रहा हूं आपको, उनके घर में पर्दे लगे हुए हैं जिनके पीछे जिन रहते हैं, वो उनकी इबादत करते हैं, ये खुद कहते हैं वो।
आप पे इल्जाम यह है कि आप मुसलमानों को कम करके आंकते हैं, हिंदुओं को ऊपर आंकते हैं, इल्जाम है आपकी कौम का।
देखें हम उनके मुल्क में, देखिए ये पांच हजार साल पुराना मुल्क है, समझे आप? ये मोहनजोदारो है, ये अडवाणी साहब जहां से आए वहीं से मैं भी आया हूं। सिंध बिना हिंद मुकम्मल नहीं है, और जिस शख्स को ये अंदाजा है कि सिंध हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है वो झूठ बोल रहा है, हमसे छीना गया है। मैं दूसरी बात करता हूं, राम के दो बेटे थे, लव और केश, खुश। उनके शहर कौन से थे? के कसूर, राइट? वहां एक हिंदू रहता है? नहीं रहता ना। आपको तो हिंदुस्तानियों को क्या तकलीफ है इसमें? उन्होंने कहा भाई टमाटर वहां से सस्ते मिले, खत्म। और यहाँ का जो मुसलमान है उससे कभी आपने सुना है कि राम के बेटों के शहर में एक हिंदू नहीं रह रहा है? इससे मैं एज अ मुस्लिम कहता हूं, मेरी ये ड्यूटी है कि मैं कहूं सच बात यह है कि राम के बेटे के शहर में हिंदू ना होना एक गुनाह है, और मुसलमान की जिम्मेदारी है कि वो इस गलती को कन्वर्ट टर्न करे।
पर, पर, पर आप तो लव कुश की बात कर रहे हैं, यहां पर तो औरंगजेब और बाबर की बात होती है।
आपको एक मौलाना साहब ने टीवी पे कहा कि वो औरंगजेब हमारा वली है।
कुछ मुसलमान, कुछ मुसलमान, सब नहीं, औरंगजेब को फॉलो करते और दारा शिकोह को फॉलो नहीं करते।
अल्लाह का इस्लाम और मुल्ला का इस्लाम।